हलो अबेड़ोन, वेलकम टो रुचीजीजीवे, कैसे हैं आप सब? तो लास्स वीडियो में मैंने आपके साथ शेर किया था गंपती, पुले, मंदिर के दर्शन आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूँगी गंपती, पुले, पीच जो cleanest beaches में से एक beach है जो आप देखकर समझ जाएंगे तो वीडियो को end तक देखिए hopefully आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को शुरू करते हैं तो हम बीच पर गए थे 5 o'clock something तो आप देख सकते हैं और यहाँ पर sunset का time होने वाला है बहुत ही clean और I think clean होने का एक reason यह भी है यहाँ पर आपको बहुत जादा shops नहीं मिलेगे जहाँ पर जितने जादा food stalls होते हैं वहाँ पर उतना ही जादा कच्रा भी होता है तो that's why शायद यहाँ पर इसलिए बहुत जादा clean है आप देख सकते हैं पानी में बस आपको छुटे-छुटे से crabs देखेंगे जो आप देख सकते हैं वीडियो में जैसे ही वेब आती है तो वह उपर आ जाते हैं और वापस अंदर चले जाते हैं और जबी भी आप C के पास आएं एक से दो पैर कपड़े एक्स्ट्रा जरूर अधी इस्पेशली जब पच्चे हैं तब और यहां पर आप activities भी कर सकते हैं जैसे कि यह राइड है जो आप देख रहे हैं आप यहां पर बगी राइड भी कर सकते हैं यहां पर बोटिंग भी होती है वो भी आप कर सकते हैं तो इस तरीके ही कुछ activities हैं जो आप यहां पर कर सकते हैं और इसे पैरशुट राइड बोलते हैं तो आप यह भी कर सकते हैं और इनके प्राइजेस फिक्स हैं यहाँ पर आप थोड़ा बहुत बागिनिंग करना चाहें तो कर सकते हैं अदरवाइस इनके जो प्राइजेस हैं वो फिक्स होते हैं और संसेट का टाइम हो रहा है यहाँ पर 6 o'clock 6.30 के बाद यहाँ पर रुपने नहीं दिया जाता क्योंकि यहाँ पर high tide हो जाता है जो समुद्र का पानी है वो काफी आगे तक आ जाता है जो आप आगे के वीडियो में देखेंगे स्पेशली बच्चे बीच पर बहुत इंजॉय करते हैं तो तेड़ घंटा हमने यहाँ स्पेंड किया और उसके बाद हम आ गए थे रिजॉर्ट में और हमने यहीं पर डिनर किया आप चाहें तो बाहर जाके भी डिनर कर सकते हैं यहाँ पर आपको वेज नॉन वेज दोनो वराइटी मिल जाएगी और यह रिजॉर्ट का नाइट व्यू है आप अपनी गाड़ी की पारकिंग अपने जस्ट रूम के सामने कर सकते हैं और यह है कैफेट एरिया और यह है मौनिग व्यू जो मैंने रूम की बैलकनी से लिया है आप देख सकते हैं पानी बहुत जादा आगया गया है और जब हम कल इवनिंग में गए थी तो पानी पीछे था और मॉनिंग में जब आप रूम का डूर उपन करेंगे तो जो समुदर की वेप होती है उनकी आवाज बहुत तेज आवाज आती है और बहुत ही ब्यूटिफुल व्यू मॉनिंग में जब उटके आप देखेंगे और चारो दरफ यहाँ आपको नारियल के पेड मिलेंगे इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि यहाँ आपको नारियल पानी बहुत चीप रेंज में मिलेगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो रेट सिटी में है वही रेट आपको यहाँ भी मिलेगा यह है रिजॉर्ट का मॉनिंग व्यूँ मंदिर से दर्शन करके आने के बाद हम फिर से बीच पर आ गए थे थोड़ी देर के लिए क्योंकि इसके बाद हमें चेक आउट करना था और हमें जाना था कोलापुर तो नेक्स वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कोलापुर का जोतिबा मंदिर इतना जादा टीटेंट क्लीन था कि मतलब यहां से जाने का मन ही नहीं करा था यह बहुत ही जादा अचा था और इस साइट पर जहां हम आये थे थोड़ा सा आगी जाके तो यहां पर क्रैब्स भी नहीं थे तो यह है रिजॉर्ट का दूसरा साइट यहां पर थोड़े अलग तरीके की रूम बने हुए है और यह शूट किया है मैंने स्विंग पर बैट के तो इसलिए यह इस तरीके से आ रहा है तो यह है रिजॉर्ट का जो दूसरा साइट यहां पर हट के शेप में रूम बने हुए हैं जैसे मैंने पहले वीडियो में भी बोला कि यहां पर बुकिंग आप अवैलेविलिटी के अकॉर्डिंग ही कर सकते हैं क्योंकि एजिली रूम मिलता नहीं है यहां पर ओपन जिम भी दिया है और यह है रूम कुछ इस सरीके से और सभी रूम के प्राइजेज अलग-अलग है और चारो तरफ बहुत सारे पेड़ लगे हैं चारो तरफ आम के पेड़ हैं उन आम के पेड़ों के बीच में यह एक कठल का पेड़ था जो मैंने शूट क और यह है रिजॉर्ट के साइड में सी का बैक वाटर यहां पर भी बोटिंग होती है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू सो मच